तो दोस्तों रोटी बनाने के लिए हमें सबसे पहले आटा के साथ पानी को मिक्स करना पड़ता है। तो इसके लिए हमें हाथ का यूज करते थे, लेकिन आज के इस वीडियो में मैंने एक मशीन बनाया हूँ। ये मशीन हमारा इस काम को आसानी से कर देगा। तो आप लोग देख सकते हो कितना अच्छे से ये हमारा आटा को पानी के साथ मिक्स कर रहा है। तो दोस्तों ये मशीन को बनाने के लिए आपको सबसे पहले इस प्रकार की पीवीसी पाइप चाहिए, जैसे आप लोग वीडियो में देख सकते हो। तो दोस्तों ये पीवीसी पाइप की जो लंबाई है वो हमारा लगभग साढ़े पंद्रह सेंटीमीटर है और इस पीवीसी पाइप के अंदर की गोलाई चार सेंटीमीटर है। तो इतना सा बड़ा पीवीसी पाइप चाहिए। और उसके बाद आपको यहाँ पर मार्किंग कर लेना है, जैसे मैंने यहाँ पर मार्किंग कर रहा हूँ। तो यहाँ पर आप सोल्डरिंग आयरन की मदद से होल कर देना। तो देख सकते हो दोस्तों मैंने यहाँ पर चाकू की मदद से ये होल को बड़ा कर लिया हूँ। तो इतना सा बड़ा होल कर देने के बाद हम ये पीवीसी पाइप को भी साइड में रखते हैं। तो दोस्तों इसके बाद मैंने एक गियर मोटर ले रहा हूँ, आप लोग देख सकते हो। इसको मैंने इलेक्ट्रॉनिक्स की दुकान से पचास रुपये देकर ख़रीदा था। तो दोस्तों इसका आगे की जो ये वाला भाग है ये इसका शाफ्ट होता है जो कि धीरे धीरे घूमता है, लेकिन इसका कैपेसिटी बहुत ही ज़्यादा है। तो इसमें दोनों वायर को मैंने सोल्डरिंग कर लिया हूँ, आप लोग देख सकते हो। तो दोस्तों अभी मैंने ये पीवीसी पाइप को ले रहा हूँ और इस पीवीसी पाइप के अंदर हमें ये गियर मोटर को फिक्स करना है। तो देखिए दोस्तों ये जो गियर मोटर की शाफ्ट होता है इसको हमें इस होल के बीचों बीच रख के हमें ये गियर मोटर को यहाँ पर fevikwik के दौरान चिपकाना है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर इस मोटर को हमें चिपकाना है। तो मैंने यहाँ पर fevikwik के माध्यम से चिपका लिया हूँ, आप लोग देख सकते हो। तो अभी मैंने एक गोलाकार पीवीसी पाइप का टुकड़ा ले रहा हूँ। तो इसको बनाने के लिए मैंने पीवीसी पाइप को कट करके गैस पे गर्म करके इस प्रकार की गोलाकार टुकड़ा बना लिया हूँ। और देखिए दोस्तों इसका जो साइज है ये हमारा इस पीवीसी पाइप की अंदर की गोलाई के हिसाब से है, आप लोग देख सकते हो। तो इसको हमें यहाँ पर चिपकाना है। तो इसके लिए सबसे पहले हम यहाँ पर fevikwik को लगा लेते हैं ताकि ये हमारा अच्छे से चिपक जाएगा। तो आप भी fevikwik का इस्तेमाल कीजिए, बहुत ही अच्छे से fevikwik काम करता है। तो fevikwik लगाने के बाद मैंने ये गोलाकार टुकड़ा को इस प्रकार से चिपका लेता हूँ। तो देखिए दोस्तों ये हमारा अच्छे से चिपक गया है। तो इस प्रकार से ये हमारा बहुत ही अच्छे से फिक्स हो जाएगा। तो इसको सूखने के लिए थोड़ा देर के लिए छोड़ देते हैं। और अभी मैंने और एक पीवीसी पाइप का गोलाकार टुकड़ा ले रहा हूँ। तो इसको बनाने के लिए वही मैंने एक पीवीसी पाइप को कट करके गैस पे गर्म करके फ्लैट शीट बना लिया हूँ। और उसके बाद मैंने इस प्रकार की गोलाकार टुकड़ा उससे कट किया हूँ। इसका जो साइज है ये साइज हमारा इस पीवीसी पाइप के अंदर की गोलाई के हिसाब से, तो देख सकते हो इस प्रकार से ये हमारा पीछे में फिट आ जाएगा। और पहला वाला हमारा आगे में था तो ये हमारा पीछे में लगेगा, तो इसीलिए मैंने उसके हिसाब से इसको कट किया हूँ। तो अभी हम इसको रख लेते हैं। और मैंने यहाँ पर एक फाइव वोल्ट charging socket ले रहा हूँ, आप लोग देख सकते हो। इसका पीछे में हमारा दो लेग होता है, जो बड़ा वाला लेग होता है वो हमारा पॉजिटिव होता है और छोटा वाला नेगेटिव होता है। तो ये हमारा चार्जिंग सॉकेट को मैंने यहाँ पर नीचे में रख लेता हूँ। तो देखिए दोस्तों इस पीवीसी पाइप की गोलाकार टुकड़े के ऊपर मैंने एक मार्किंग लगा लिया हूँ और यहाँ पर मैंने सोल्डरिंग आयरन से होल कर लेता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर होल करने की जो कारण है मैं आपको बता देता हूँ। ये होल के अंदर हमें ये चार्जिंग सॉकेट को लगाना है। तो देखिए दोस्तों मैंने ये चार्जिंग सॉकेट को इस होल के अंदर इस प्रकार से लगा लेता हूँ।
तो इसको लगाने के बाद हम यहाँ पर fevikwik के दौरान इसको अच्छे से चिपका लेंगे ताकि ये यहाँ पर अच्छे से फिक्स हो जाए। तो देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ पर fevikwik को लगा लेता हूँ। तो आप चाहो तो ग्लू गन का इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन fevikwik बहुत ही अच्छा काम करता है। तो इसको सूखने के लिए हम थोड़े देर के लिए छोड़ देते हैं। तो दोस्तों अभी देख सकते हो मैंने एक रेड कलर की एलईडी ले रहा हूँ। तो ये जो बड़ा वाला लेग देख रहे हैं ये इसका पॉजिटिव है और ये छोटा लेग नेगेटिव है। तो इसके साथ मैंने एक वन किलो ओम की resistor को सोल्डरिंग कर लिया हूँ। तो ये resistor की जो लेग है ये नेगेटिव रहेगा और बड़ा वाला लेग पॉजिटिव रहेगा। तो दोस्तों इस एलईडी को मैंने यहाँ पर रख लेता हूँ और ये एलईडी को हमें ये charging socket के ऊपर में लगाना पड़ेगा। तो मैंने मार्किंग कर लिया हूँ और ये मार्किंग के ऊपर हमें यहाँ पर होल कर लेना है। तो मैंने ये स्क्रू ड्राइवर के माध्यम से होल कर रहा हूँ, आप चाहो तो सोल्डरिंग आयरन से भी कर सकते हो। तो ये होल हमारा बन जाने के बाद इस होल के अंदर हम ये एलईडी को लगा लेंगे। तो देखिए दोस्तों, एलईडी को लगाने के बाद हम यहाँ पर fevikwik के दौरान अच्छे से चिपका लेंगे ताकि ये हमारा यहाँ पर अच्छे से फिक्स हो जाएगा। तो देखिए दोस्तों, मैंने चार्जिंग सर्किट बना लिया हूँ। ये जो एलईडी की पॉजिटिव लेग है इसको मैंने charging socket की पॉजिटिव के साथ सोल्डरिंग किया हूँ। और देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ पर एक 1N4007 number की diode की जो ब्लैक वाली पट्टी है उसको मैंने charging socket की पॉजिटिव के साथ सोल्डरिंग कर दिया हूँ। और ये जो डायोड की सिल्वर वाली पट्टी है यहाँ पर हमारा बैटरी का पॉजिटिव सोल्डरिंग होगा। तो दोस्तों उसके बाद देख सकते हो ये जो हमारा एलईडी की नेगेटिव लेग है जहाँ पर हमारा ये resistor सोल्डरिंग हुआ है, ये resistor की एक लेग को मैंने यहाँ पर ये charging socket की नेगेटिव के साथ सोल्डरिंग कर दिया हूँ और यहाँ पर हमारा बैटरी का नेगेटिव भी सोल्डरिंग होगा। तो इस प्रकार से ये हमारा चार्जिंग सर्किट बन के तैयार है। तो चलिए दोस्तों, मैंने यहाँ पर बैटरी को ले रहा हूँ। ये जो हमारा बैटरी है ये हमारा 3.7 वोल्ट की लिथियम आयन बैटरी है, 2 एम्पियर की है। तो इस बैटरी को मैंने सिर्फ दस रुपये में ख़रीदा हूँ। अगर आप भी दस रुपये में ख़रीदना चाहते हैं तो ऊपर आई बटन में एक वीडियो का लिंक आ रहा है, आप उसको क्लिक करके देख सकते हो। तो दोस्तों इस बैटरी का जो ये वाला हिस्सा देख रहे हैं, रेड कलर की वायर सोल्डरिंग हुआ है, ये हमारा पॉजिटिव है। और उसके बाद ये जो पीछे की हिस्सा देख रहे हैं, यहाँ पर जो ग्रे कलर की वायर सोल्डरिंग हुआ है, ये हमारा नेगेटिव है। तो चलिए दोस्तों, अब हम यहाँ पर बैटरी का कनेक्शन करते हैं। तो जो हमारा बैटरी की पॉजिटिव वायर है रेड कलर की, इसको मैंने डायोड की सिल्वर वाली पट्टी के साथ सोल्डरिंग कर देता हूँ। तो देखिए ये हमारा आसानी से सोल्डरिंग हो गया है। और उसके बाद हमारा जो बैटरी के नेगेटिव वायर है इसको मैंने charging socket की नेगेटिव के साथ सोल्डरिंग कर देता हूँ। तो ये भी हमारा सोल्डरिंग हो गया है, यानी कि हमारा बैटरी का कनेक्शन कंप्लीट है। तो चलिए दोस्तों, अब हम यहाँ पर ये पीवीसी पाइप को ले रहे हैं जिसके अंदर हमारा ये गियर मोटर फिक्स हुआ था, आप लोग को पता होगा। तो ये जो गियर मोटर की दोनों वायर है वो हमारा पीछे की तरफ आप लोग देख सकते हो। और ये जो रेड कलर की वायर है गियर मोटर की, इसको हमें इस बैटरी की पॉजिटिव के साथ सोल्डरिंग करना है। तो चलिए दोस्तों, मैंने यहाँ पर सोल्डरिंग कर लिया हूँ। और इस प्रकार से ये हमारा सोल्डरिंग हो जाने के बाद अभी हम इसको रख देते हैं। और मैंने यहाँ पर एक ग्रे कलर की वायर को ले रहा हूँ। तो इस वायर को हमें इस बैटरी के नेगेटिव के साथ सोल्डरिंग करना है।
तो चलिए दोस्तों, यहाँ पर ये जो वायर था इसको मैंने बैटरी के नेगेटिव के साथ सोल्डरिंग कर लिया हूँ। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हो मैंने ये छोटा सा spst switch ले रहा हूँ। इसका पीछे में हमारा दो लेग होता है। तो ये स्विच आपको इलेक्ट्रॉनिक्स की दुकान पर मिल जाएगा। तो हमें इस स्विच को इस पीवीसी पाइप के ऊपर लगाना है। तो इसके लिए मैंने पीवीसी पाइप के ऊपर सोल्डरिंग आयरन की मदद से होल कर लिया हूँ हमारा स्विच के अनुसार। तो इस होल के अंदर हमारा स्विच अच्छे से आ जाएगा। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर स्विच को लगाने से पहले स्विच के साथ हमें कनेक्शन करना पड़ेगा। तो स्विच का जो दो लेग दिया जाता है, एक लेग में हम बैटरी का नेगेटिव वायर को लगाएंगे और दूसरा लेग में हमारा जो मोटर की नेगेटिव वायर है उसको सोल्डरिंग करेंगे। तो सबसे पहले मोटर की नेगेटिव वायर को हम इस होल के अंदर निकाल देते हैं। उसके बाद बैटरी की नेगेटिव वायर को हम ये होल के अंदर निकालेंगे, लेकिन उससे पहले हमें बैटरी को इसके अंदर फिक्स करना पड़ेगा। तो कुछ इस प्रकार से बैटरी को रख के हम यहाँ पर fevikwik के दौरान इसको अच्छे से चिपका लेंगे। तो देख सकते हो ये हमारा बैटरी फिक्स हो गया है। उसके बाद ये जो हमारा बैटरी का नेगेटिव वायर है इसको मैंने इस होल के अंदर निकाल लेता हूँ। तो देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ पर बैटरी के नेगेटिव वायर को इस होल के अंदर निकाल दिया हूँ। और इसके बाद ये जो इसका पीछे की भाग है इसको हमें इस पीवीसी पाइप के ऊपर कुछ इस प्रकार से रख के fevikwik के दौरान चिपका लेना है। तो आप लोग अभी देख सकते हो कुछ इस तरीके से आपको चिपकाना है। और ये दोस्तों हमारा चिपक जाने के बाद हम यहाँ पर स्विच का कनेक्शन ये दोनों वायर के साथ कुछ इस प्रकार से कर लेंगे। और ये स्विच का कनेक्शन हो जाने के बाद हम ये स्विच को यहाँ पर लगा लेते हैं। तो चलिए दोस्तों, मैंने यहाँ पर ये स्विच को ऑन करता हूँ। तो देखिए हमारा गियर मोटर अभी मूव कर रहा है, यानी कि घूम रहा है। तो स्विच को बंद करने से हमारा गियर मोटर बंद हो जाता है। तो दोस्तों अभी मैंने एक साइकिल की spoke ले रहा हूँ और ये आपको एक दो रुपये में साइकिल की दुकान पर मिल जाएगा। आपको नया spoke लाना है। तो अभी मैंने ये spoke को यहाँ पर से कट कर लेता हूँ प्लायर की मदद से। आप चाहो तो हेक्सा ब्लेड से भी कट कर सकते हो। तो इस प्रकार से ये हमारा कट हो जाने के बाद ये जो हमारा भाग बचता है तो हम इसको यहाँ पर यूज करने वाले हैं। तो दोस्तों ये spoke को मैंने एक पीवीसी पाइप के ऊपर रख के प्लायर की मदद से पकड़ के इसको इस प्रकार से घुमाता हूँ, जैसे कि आप लोग वीडियो में देख सकते हो। तो मैंने वीडियो में जैसे दिखा रहा हूँ आपको वैसे ही करना है। तो चलिए दोस्तों, इस प्रकार से इसको घुमा देता हूँ और इसको हमें कुछ इस प्रकार की स्टाइल बना लेना है, जैसे कि आप लोग अभी वीडियो में देख सकते हो। तो इस प्रकार से बनाने के बाद हम यहाँ पर ये हमारा मशीन को लेंगे जो हम बनाए थे। तो ये गियर मोटर के बीच में हमारा जो शाफ्ट के बीच में एक होल होता है, तो उसके अंदर हमें ये spoke को घुसा देना है। और अभी हम यहाँ पर इसको fevikwik के दौरान अच्छे से चिपका लेंगे यहाँ पर, तो ये हमारा अच्छे से चिपक जाएगा और फिक्स भी हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम इसको चार्ज कर लेते हैं। तो इसको चार्ज करने के लिए आपको मोबाइल चार्जर चाहिए। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमारा रेड कलर की एलईडी ग्लो कर रहा है, यानी कि बैटरी चार्ज हो रहा है। तो इसी प्रकार से आप इसको चार्ज कर सकते हो। तो चलिए बिना देर किए हम इसको प्रैक्टिकली टेस्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने आटा के बीच में पानी डाल दिया हूँ। तो अभी हमारा मशीन रेडी है। तो इसको मैंने स्विच को ऑन कर लेता हूँ।
तो देखिए दोस्तों, ये हमारा कितना अच्छी तरीके से गोल गोल घूम रहा है और हमारा आटा और पानी को मिक्स कर रहा है। तो इसी प्रकार से ये हमारा अच्छे से मिक्स करेगा। तो मेरा बैटरी में अभी थोड़ा सा लो चार्ज है, जिसकी वजह से ये हमारा बहुत ज़्यादा स्लो घूम रहा है। लेकिन अगर आपका बैटरी फुल चार्ज होगा तो ये हमारा बहुत ही तेज़ी से घूमेगा। तो यहाँ पर मैंने वीडियो को थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड कर लिया हूँ, तो देख सकते हैं आपको ज़्यादा ज़ोर से वीडियो दिखाई दे रहा होगा। तो अभी मैंने वीडियो को स्पीड कर लिया हूँ। तो इसी प्रकार से मैंने यहाँ पर इस आटा और पानी को इस मशीन के दौरान मिक्स कर रहा हूँ। तो देख सकते हो दोस्तों, ये हमारा कितना अच्छी तरीके से मिक्स कर रहा है। तो दोस्तों इसी प्रकार से आप ये मशीन के दौरान आटा और पानी को अच्छे से मिक्स कर सकते हो। तो दोस्तों अब आप इससे रोटी बनाने के लिए जो छोटे-छोटे गुलेल होता है उसको हाथ से बहुत ही आसानी से बना सकते हो। और दोस्तों मेरे को रोटी बनाना उतना अच्छे से नहीं आता है, तो यहाँ पर मुझे लग रहा है कि ज़्यादा पानी हो गया, यहाँ पर और भी आटा डालना चाहिए। अगर आपको पता है कि पानी और आटा कितना डालना चाहिए तो आप अच्छे से डालिए और इस मशीन के दौरान अच्छे से मिक्स कर सकते हो। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर देना और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके पास में जो बेल आइकन है उसको प्रेस करके ऑल पे दबा देना। तो चलिए दोस्तों आज के लिए मैं रहता हूँ। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।